डियर स्टूडेंट, आइए इस वीडियो में हम लोग chapter 4 स्टार्ट करते हैं, materials. Materials में क्या पढ़ना है? Metals and Non-Metals. क्या बच्चा पढ़ना है? Metals and Non-Metals. इस चैप्टर में हम लोग Metals के प्रॉपर्टी और Non-Metals के प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। उसके बाद Metals और Non-Metals का यूज क्या है वो पढ़ेंगे। प्रॉपर्टी में हम लोग केमिकल और फिजिकल दोनों पढ़ेंगे, ठीक है। डेली लाइफ में Metals और Non-Metals का इम्पोर्टेंस क्या है, ये सारे चीज़ हम लोग इस एक्सरसाइज में, इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ओके, स्टार्ट करते हैं बच्चों। देख कह रहा है कि you are familiar with a number of materials like iron, aluminium, copper etcetera. आपसे कहता है कि आपने बहुत सारे मटेरियल से परिचित हैं, डेली लाइफ में देखते हैं, जैसे कि आयरन, एल्युमिनियम, कॉपर, ये सब, ठीक है। कुछ लिस्ट भी दिया हुआ है बच्चों। अब उसको ये जो लिस्ट दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट या मटेरियल का लिस्ट दिया हुआ है, इसमें आपको बताना है कि कौन-कौन सा ऑब्जेक्ट शाइनिंग होगा, कौन-कौन सा ड्यूल होगा, ठीक है, किसमें चमक होगा, किसमें चमक नहीं होगा। उसके बाद कह रहा है कि ये दो लिस्ट दिया हुआ है बच्चों, इसमें बताना है कि किसमें आपका हार्डनेस होगा, मतलब कौन ज़्यादा हार्ड होगा, कौन हार्ड नहीं होगा। तो बच्चों इसमें हम जब फील करेंगे तो क्या होगा, आयरन क्या होता है, जनरली हार्ड होता है कि नहीं, तो ये हार्ड हो गया। कोयला क्या होता है, कोयला सॉफ्ट होता है, मतलब हार्ड नहीं होती है। सल्फर क्या होता है, ये भी सॉफ्ट होता है। एल्युमिनियम क्या हार्ड होता है। इस तरह के आपको फील करना है। तो आपको समझाने का कोशिश ये कर रहा है कि कुछ मटेरियल जो होते हैं हार्ड होते हैं और कुछ मटेरियल शाइनिंग होते हैं, कुछ मटेरियल डल होते हैं। तो इस तरह का ये इससे हमको ये पता चलता है कि मोस्टली जो मेटल होते हैं उसके पास क्या होते हैं, लस्चर मतलब शाइनिंग प्रॉपर्टी शो करता है और हार्ड भी होते हैं। तो ये physical प्रॉपर्टी हुआ किसका, Metals का। और जो शाइनिंग, जो शाइन, जो शाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं शो करते हैं, जिसमें चमक नहीं होती है, जो सॉफ्ट होता है, जो हार्ड नहीं होता है बच्चों, वो क्या कहलाएगा, नॉन मेटल। क्या कहलाएगा, नॉन मेटल। जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है कि नॉन मेटल एक metals can be distinct from non metal, इसी बेसिस पे, मतलब फिजिकल बेसिस जो हुआ लस्चर और किस पे, हार्डनेस पे ये सभी मटेरियल को मेटल कहा गया। समझ गए? चलो अब चलते हैं टॉपिक का स्टार्ट करते हैं। टॉपिक क्या है? 4.1 physical property of metals and non metal. एक और एग्जाम्पल लिया गया है, इसमें एक्सपेरिमेंट किया कि एक ब्लैक स्मिथ को आपने देखा होगा, जो लोहार होता है, जब आयरन पीस को चाहे कोई आयरन से बने आर्टिकल को जब उसको क्या करता है, उसका शेप चेंज करता है, है कि नहीं? कब? जब उसको बीट करता है। तो क्या बच्चों, जब बीट करता है तो उसका शेप चेंज होता है कि नहीं? ठीक है। और वही जब वो हम लोग के इसमें लिखा हुआ है कि जब वही सिमिलर चेंज अगर आप बीट करेगा कोयला के पीस को, कोयला के पीस को चाहे पेंसिल के पीस को बीट करते हैं तो उसमें आप क्या देखते हैं बच्चों, वो क्या कर जाता है, ब्रेक कर जाता है, है ना, पीस में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, एक एक्सपेरिमेंट में देखिए यहाँ दिया हुआ है, जब आप डीपली हीट करेंगे, ज़्यादा कस के हीट करेंगे हैमर से, तो थिन सीट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे एक्सपेरिमेंट में लिखा हुआ, आपको फील करना है, बताइए कि इसमें से किसको, किसका शेप चेंज होगा, शेप चेंज करने में कौन फ्लैटेड होगा, कौन ब्रेक हो जाएगा पीस में। तो देखो आयरन नेल को जब करोगे तो क्या हो जाएगा, ये फ्लैट हो जाएगा, है कि नहीं। कोयला पीस को करेगा तो ये ब्रेक होकर पीस में कन्वर्ट हो जाएगा। एल्युमिनियम क्या होगा, ये फ्लैट हो जाएगा, और पेंसिल क्या हो जाएगा, ब्रेक करके पीस में कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों। तो इस तरह के यहाँ देख रहे हो कि मेटल का प्रॉपर्टी क्या हुआ। इस तरह देखा कि मेटल का प्रॉपर्टी मतलब यहाँ पे हमने आयरन और एल्युमिनियम को देखा कि उसको बीट करने पे क्या हो रहा है बच्चों, बीट करने पे उसकी क्या हो रहा है, बीट करने पे उसकी शेप चेंज हो रही है, है कि नहीं। उसको और भी हार्डर बीट करेंगे तो सीट में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, और भी अगर समझना है तो आपने कभी-कभी मिठाई में देखे, स्वीट जो होती है उसमें स्वीट में डेकोरेटिंग का करने का काम करता है। स्वीट पर देखते हैं कि कुछ क्या होता है, फॉयल है ना, सिल्वर का फॉयल उस पर क्या रहता है, स्प्रेड किया हुआ रहता है बच्चों। ठीक है, ताकि भोजन क्या हो, टाइट रहे और अच्छा दिखे तो उसको ज़्यादा बाई करे। ठीक है, उस तरह और भी देखोगे आपने आयरन एल्युमिनियम फॉयल का देख कंटेनर बना हुआ देखे जिसमें स्वीट मिठाइयाँ बढ़ती है शादियों में, तो इस तरह का होता है। ठीक है, वो क्या होता है, वो थिन सीट में कन्वर्ट करके ही बनाया जाता है बच्चों। ठीक है, चलो तो इस तरह के प्रॉपर्टी एक शो करने लगा मेटल। मीन्स एक यहाँ दिया हुआ है कि मेटल जो होता है एक मेलिएबिलिटी शो कर, मेलिएबल प्रॉपर्टी शो करता है। तो तुमसे क्वेश्चन पूछेगा कि मेलिएबिलिटी क्या होता है, तो बोलोगे कि the property of metal by which They can beaten into thin sheet called malleability. तो मेलिएबिलिटी क्या है गया बच्चों, एक मेटल का प्रॉपर्टी हुआ जिसमें बीट करने के बाद वो क्या होता है, थिन शीट में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्रॉपर्टी को मेलिएबिलिटी कहते हैं। बात समझ में आई? चलो, तो ये क्या हो गया, ये मेटल का एक प्रॉपर्टी हो गया। ठीक है, तो हमने उस, उसके ऊपर देखा कि मेटल का क्या प्रॉपर्टी हो, एक और हमने देखा कि मेलिएबिलिटी प्रॉपर्टी शो करता है। और वही जब आपने देखा होगा कि पेंसिल लेड को जब आपने बीट किए तो वो क्या हो गया, पीस में कन्वर्ट हो गया, तो वो क्या हो गया, नॉन मेटल। चलो ठीक है, उसके बाद देखते हैं कि मेटल के क्या यह हीट का कंडक्टर भी होता है। तो देखो कभी-कभी आपने मेटल का बना हुआ जो इंस्ट्रूमेंट होता है घर में, अप्लायंस होते हैं, पॉट्स होते हैं, वो मेटल के बने होते हैं बच्चों। तो वो क्या करते हैं, जब वो उसको हीट करते हैं तो वो गर्म हो जाता है। तो गर्म हो जाता है तो हम लोग क्या उसको उतारने के लिए चाहे उसको पकड़ने के लिए प्लास्टिक के या वुडन का हैंडल लगाते हैं, जिससे कि हमको कोई हर्ट नहीं हो, हमको मेरा, मेरा हाथ मेरा बर्न ना करे। ठीक है, तो ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं कि वुड और प्लास्टिक एक तरह से क्या प्रोटेक्ट करता है हमको, है ना, किससे, हीट से। तो यहाँ पर देखते हैं कि जो गर्म हो गया पोर्ट्स वो किसके कारण होता है, वो क्या होता है, कंडक्टर के कारण। तो हीट का भी कंडक्टर होता है कौन, मेटल। मेटल जो भी होता है हीट का कंडक्टर होता है बच्चों। ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है गुड का इलेक्ट्रिक कंडक्टिव, और साथ में हम ये भी देखेंगे कि मेटल के बने होते हैं बहुत सारे वायर, है ना, क्या बने होते हैं बच्चों, वायर। वायर बने होते हैं मेटल, क्यों? क्योंकि उसमें इलेक्ट्रिक करंट पास करता है। ठीक है, ये देखिए यहाँ जो बल्ब है, ये वायर है, और यहाँ के नेल है, मेटल है, आयरन का नेल है, इसको हम तार से जोड़ दिए तो इसमें क्या हो गया, बल्ब ग्लो करने लगा। ठीक है, तो बल्ब ग्लो करने लगा मतलब क्या समझे आप, ये समझे कि यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है कि देखो यहाँ पे इसमें से बताइए कि कौन सा गुड कंडक्टर है, कौन सा पुअर कंडक्टर है, मतलब जिसमें करंट नहीं पास कर रहा है, तो आप बताइए कौन होगा। तो आयरन रॉड और नेल क्या होगा, एक तरह से पुअर कंडक्टर होगा। ठीक है, पुअर कंडक्टर। सल्फर क्या होगा, ये आपका भी पुअर कंडक्टर होगा। कोल पीस क्या हो गया, कोल पीस भी एक तरह से पुअर कंडक्टर होता है। कॉपर वायर क्या हो गया, गुड कंडक्टर। ठीक है, तो इस तरह के है एक्सपेरिमेंट में हमने देखा कि किसमें ज़्यादा लाइट ग्लो कर रहा है। तो इस तरह बोलेंगे कि मेटल जो होता है हीट का और क्या इलेक्ट्रिक का कंडक्टर होता है। ठीक है, यहाँ पर देखा लिखा हुआ है कि ऑब्जर्व आपने देखा कि iron rod, nail and copper are good conductor while the rolled sulphur piece and the coal piece are poor conductor. समझ रहे बच्चों? गुड।
चलिए, तो इस तरह के हमने देख लिया। यहाँ पर लिखे इससे शो होता है, एक्सपेरिमेंट से शो होता है कि metals are good conductor of heat and electric current. समझ रहे बच्चों? चलो उसके बाद देखते हैं एक और प्रॉपर्टी क्या हो रहा है। एक और प्रॉपर्टी देखते हैं डक्टिलिटी। जितने भी मेटल होते हैं बच्चों डक्टिलिटी का प्रॉपर्टी शो करते हैं। तो पहले डक्टिलिटी क्या होता है, देखो डक्टिलिटी का डेफिनेशन दिया हुआ है, the property of metal by which it can be drawn into wires is called ductility. बहुत सारे मेटल के देखते हैं कि मेटल को ड्रॉ करके पतला पतला वायर बनाया जाता है बच्चों, ठीक है, उसी प्रॉपर्टी को डक्टिलिटी कहते हैं। तो बताओ मोस्ट डक्टिलिटी क्या होता है? मोस्ट डक्टिलिटी आपका गोल्ड होगा। देखते हैं गोल्ड का जो होता है ना, उसको हेयर के साइज, हेयर इतना पतला लंबा तार बहुत बनाया जाएगा, समझ रहे हो, इस तरह का। चलो, और वही तुम को, क्या करो, कोयला को, कोयला को अगर ड्रॉ करोगे तो क्या होता है, वायर बनेगा नहीं। तो इस तरह मेटल जो होते हैं, मेटल क्या होते हैं, डक्टाइल होते हैं और उसका वायर बनाया जा सकता है, समझ गए। चलो एक और आपका प्रॉपर्टी शो कर रहा है, देखो एक और कभी-कभी देखे आपके स्कूल की जब छुट्टी होती है, छुट्टी होने से पहले बेल बजती है ना, तो क्या होता है वो साउंड प्रोड्यूस करता है। तो इस तरह Metals जो होते हैं रिंगिंग करने पे साउंड प्रोड्यूस करते हैं बच्चों, तो उसको मैं क्या बोलोगे, उस प्रॉपर्टी को बोलोगे सोनरस। तो लिखा हुआ है metals produce, metal produce ringing sound, they are said to be sonorous. तो सोनरस किसे कहते हैं? तो जनरली क्या होते हैं, मेटल क्या होते हैं, सोनरस होते हैं, ठीक है। सोनरिटी मीन्स उसके साउंड, बीटिंग साउंड प्रोड्यूस करता है। तो इतना सारा पढ़ने के बाद बचाओ बच्चे, फाइनली आपको ये पता चल गया कि फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होता है मेटल का। तो मेटल का फिजिकल प्रॉपर्टी यहाँ दिया हुआ है कि मेटल जो होते हैं क्या होते हैं बच्चों, हार्ड होते हैं, लसरस होंगे, मेलिएबल होंगे, डक्टाइल होंगे, सोनरस होंगे and good conductors of heat and electricity होंगे। बात समझ में आई? चलो तो हो गया। और कुछ एग्जाम्पल मैंने देखा कि मेटल का एग्जाम्पल क्या देखा, कुछ मेटल का example iron, copper, aluminium, calcium, magnesium, ETC, ये सब क्या है, Metals का एग्जाम्पल है बच्चों, ठीक है। अभी तो नॉन मेटल कितने होंगे, तो आपको 118, 114 मेटल टोटल एलिमेंट क्या है, उसमें से आपको 80 से 90 क्या होगा, Metals ही है, ठीक है। चलो उसके बाद।